हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G60 Android वाइल फोन में आप जो है नाइट लाइट सेटिंग को आप सेडियूल कैसे कर सकते हैं और ये नाइट लाइट सेटिंग जो है सेडियूल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी आज की इस वीडियो में आपको डेटेल में जानकारित देने वालो हूँ तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सैटिंग पेज ओपन करना है सैटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको नीचे की साइड आना है तो इससे क्या होता है कि आपकी जो नाइट लाइट सेटिंग होती है यह आपकी सैडियोल हो जाती है अभी नाइट लाइट सेटिंग जो है सैडियोल होने के बाद यह सैटिंग कैसे काम करती है यह मैं आपको समझा देता हूं तो जब भी आपका संसेट होगा यानि कि शाम का समय होगा evening का उस समय आपका night light setting automatic इस तरीके से enable हो जाएगी आपकी enable होने बाद आपकी mobile phone की display कुछ इस तरीके की हो जाएगी ठीक है और यह evening से लेके पूरी night यानि पूरी रात तक आपका display कुछ इस तरीके से रहेगी और जैसे sunrise होगा यानि कि morning का समय होगा तो आपकी mobile phone की night light setting है या आपकी automatic off हो जाएगी ठीक है इस तरीके से normal condition में आपकी display आ जाएगी ठीक है तो यहाँ पर मैंने आपको यह button आपको जो है दबा के दिखाया था यह option मैंने आपको दबा के दिखाया था ताकि night light setting जो है दिखती कैसे हमारी phone में आपको बटन दबाने की ज़रूरत नहीं है जब आप इस setting को schedule कर देंगे तो यह आपकी everyday हर दिन ऐसे ही काम करेगी और night light setting को जायतर हम schedule इसलिए करते है ताकि हम बार-बार इसे option में आने के बाद जो है इसे on ना करना पड़े ठीक है यह setting जो automatic काम करेगी